रुखानियत, रुख से निकला लफ्स और रुखानियत, रुख का इल्म रखने वाले को कहते हैं दरवेश, बुजूर्ग, पीर, सूफी ये सब पहले जमाने की बाते हैं लोगों में रुखानियत पाई जाती थी क्योंके वो सच्चे लोग होते थे इनमें कोई बुराई नहीं पाई जाती थी, अब ये सब बहुत मुश्किल काम है क्योंके परेशकार और मुत्तकी बनना आप इस दोर में एक नामुम्किन काम है हमारा माश्रा जिस डगर पर चल रहा है, उसमें शायद ही कोई इंसान हो जिसको जिसको अलापाक ने उस मकसद के लिए पैदा किया हो रहानियत ऐसी चीज है जिसमें आग दुनिया में होते हुए दुनिया में नहीं होते आपकी हर बात उस खालिक से होती है और खालिक ही की जुबान आप बोलते हैं वैसे तो हर इंसान की जिन्गी को अला पाक खुद चलाते हैं लेकिन ये वो लोग हैं जो अपने हर अमल में अपने रब की रजा चाहते हैं रुहानियत का दर्जा अपाना इतना असान नहीं है लेकिन जो लोग इस दर्जे को पा जाते हैं वो अमर हो जाते हैं उनका नाम इस दुनिया में भी गूंचता है और अगली दुनिया में भी काश हमें रुहानियत का दर्जा मिले और हम इसको निभा सके लेकिन रुहानियत नाम भी मिले लेकिन इस मुल्क से दुआ है के ऐसा इंसान बना दे जो तुझे पसंद हो